सब के बीच रूख चण्डिगण का जहां से इस वक्त की एक बड़ी खबर सामने आ रही है चण्डिगण से कवरपाल गुजन देर जानकारी दी है विधांसवा स्पीकर कवरपाल गुजन जिनोंने एक एहम जानकारी साज़ा की है कि इसी महीन विधान सभा सत्र बुलाए जाएगा इसकी उम्मीद उन्होंने जुताई है आखरी हथे में सत्र बुला जा सकता है आज शाम को कैबिनेट की एहम बैठक और इस बैठक में ही सत्र की तारीख पर मुहल लग सकती है विधान सभा स्पीकर कवरपाल गुर्जण ने ये जानकारी दी है चंडिकर से स्वक्त की बड़ी ख़बर वह ऐसा थमारे वर्षे सयोगी राकेश गुपता जी फूल लाइन पर जुड़ गए है राकेश जी कवरपाल गुर्जण ने जानकारी दी है कि इसी महीने विधान सभा स्पीकर बुलाए जाने के उमीद है और क्या कुछ जानकारी आप बिल्कुल देखे है हरैन ने पहले से खुलासा कर चुपा है कि 26 जुलाई से जो विधान सभा स्पीकर हो सकता है और ये केबिनेट की बैठक में जो है फैसला लिया जाना है हलांकि कमरपाल गुजर से हमारे बात भी उन्होंने कहा है कि संभावित यही है कि इस माँ के आखरी दिनों में सत्र हो और उन्होंने ये भी संक्या दिया कि 26 तारिक से ये जो सत्र शुरूख हो सकता है और इसके साथ आखर में कहा कि पूरी तरह से तैयारी है तक पूरा मौका दिया जाएगा बोलने का और इस तफ़े जो है तत्र का नजारा अलग होगा क्योंकि आप जानते हैं कि बड़ी संक्या में जो इनैलो के विधायक हैं वो इस समय भाज़का में जा चुके हैं कांग्रेस की तरफ से अभी विधायक मुख्य विपक्षी दल के नेता के तौर पर किसी का नाम नहीं दिया गया है जो जो जिसका भी नाम आएगा उसको मानने साथ दे देंगे इसके साथ आज दूसरी कारवाई ये थी आप जानते हैं कि चार विधायकों पर जो पूर विधायक हैं उसकी याज़का जो है स्पिकर की कोट में भी चल रही है जह गस्त के लिए उन्हें समय दिया गया है और डूनों पक्षियों को ये डेट दी गई है और इन चारों विधायकों को भी आज के अपने जवाम में इन विधायकों ने कहा है और उन्हें जज़पा को जोईन नहीं किया है जी रेनो चले बहुत शुक्रिया राकेश ये आपका इस तवाम जानकारी के लिए तो चंडिगर से हमारे साथ राकेश गुपता जी जुड़े हुए थे जो कि ये जानकारी दे रहे थे एहम जानकारी हर्याडा विधान सभा के स्पीकर कवरपाल गुर्जर ने दी है इसी महीने विधान सभा का सत्र बुलाने की उमीद है और जैसा की बताया राकेश गुपता ने कि किस तरीके से विधान सभा का जो नजारा है इस बारों बतला हुआ नजर आएगा इनलों के तमाम जो चेहरे थे वो अब बीजेपी में शामिल हो चुके हैं और अब सदन की जो परिस्तितिया होंगी वो बिलकुल अलग नजर आएगी